All India quota की जो Seat Matrix है उसको रिलीज किया गया है एमसीसी के द्वारा। All India quota में ओपन सीट्स में जितने भी स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कॉलेजेस कितने ऐड हुए हैं, कितनी सीट्स इस बार आई है 2022, 2023 और 2024, इन तीन साल में All India Quota में टोटल कितनी सीट बढ़ी है। एमसीसी की काउंसलिंग में रीसेट का एक ऑप्शन होता है, वो क्या होता है, किन्हें यूज करना है और कब यूज करना है, कैसे यूज करना है, साथ ही साथ जो सीट्स बढ़ी है उसका कट ऑफ पर क्या असर पड़ेगा, Seat Matrix की कंप्लीट डिटेल इस छोटे से वीडियो में आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहें। गाइस, बात हो रही है All India Quota की Seat Matrix की, रिलीज की गई है एमसीसी की वेबसाइट पर, राइट। ये जो Seat Matrix है इसकी हम लोग एनालिसिस करें, राइट, क्योंकि करंट इवेंट्स में आपको ये फाइनल Seat Matrix round one के लिए यूजी का, MBBS का, जिपमर का, उसके बाद एम्स का, डीम्ड का, बीडीएस का, बीएससी नर्सिंग का, हर एक Seat Matrix आपको यहाँ पर पीडीएफ में मिल जाएगी कि कितनी सीट्स किस किस कॉलेज में किस कैटेगरी में आई है, राइट। पिछले तीन साल की एनालिसिस हम आपको इस वीडियो में डिटेल में बताएंगे कि कट ऑफ क्या हो सकता है अगर जिस हिसाब से सीट बढ़ी और टोटल कितनी सीट बढ़ी है, राइट। लेकिन उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि जो रीसेट का एक ऑप्शन होता है, जब आप All India Quota की ये जो एमसीसी की काउंसलिंग की साइट है यहाँ पर आप विजिट करते हैं तो ये जो फ्लोटिंग बार है यहाँ पर जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन होता है उसके बारे में अपडेट रहता है। राउंड वन जो चॉइस फिलिंग है वो यहाँ पर फिलहाल दिखा रहा है will begin soon, right. हालांकि वो स्टार्ट हो चुका है, अभी यहाँ तक अपडेट, अपडेट इस पे नहीं आया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो इसमें टैब है, इसके अलावा एक चीज दी गई है, reset registration facility for round one UG counselling 2024 up to 10 AM of 28/8/2024। 20 अगस्त तक, जो कि चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है, लॉकिंग भी उसी दिन होगी, सुबह 10 बजे तक रीसेट का ऑप्शन दिया गया है। रीसेट का ऑप्शन तब यूज किया जाता है कैंडिडेट के द्वारा जब उनसे कोई मिस्टेक हो गई है। मिस्टेक किसमें? जो काउंसलिंग चॉइस करना होता है कि All India Quota के लिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर आप डीम्ड के लिए कर रहे हैं या फिर आप बीएससी नर्सिंग के लिए कर रहे हैं, वहां पर अगर आपसे बाय मिस्टेक कोई दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट हो गया है और आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो गया है फाइनल, तो उस केस में आप रीसेट का बटन यूज कर सकते हैं। आपका एप्लीकेशन फिर से बिल्कुल रीसेट हो जाएगा, आपको अलग से पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। कोई भी मिस्टेक फॉर्म में आपसे हो जाती है, मेजर मिस्टेक, मान लीजिए कि आपको कुछ डिटेल्स फिल करने में या फिर कैटेगरी सेलेक्ट करने में वहां पर भी आपसे मिस्टेक हो गई है, तो उस केस में भी आप रीसेट का बटन का यूज कर सकते हैं। याद रखिएगा ये जो बटन है ये सिर्फ एक बार यूज होता है, इसके बाद दोबारा से आपको इसकी फैसिलिटी का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। सो कैंडिडेट्स को नॉर्मली यूज नहीं करना है, अगर बहुत बड़ी मिस्टेक हुई है तो उसी केस में आपको यूज करना है, अदरवाइज रीसेट का ऑप्शन आपको यूज नहीं करना है। अब हम बात कर लेते हैं Seat Matrix की। देखिए ये जो Seat Matrix है यहाँ पर अगर आप सारे Seat Matrix की बात करेंगे then guys here is the complete seat matrix of UG 2024।
राउंड वन का जितने भी कोर्सेज हैं इन सभी की Seat Matrix की कंप्लीट पीडीएफ है, राइट, जिसकी कि Medica Wing ने पूरा कंपाइल किया है यहाँ पर, राइट। अब इसकी हम लोगों ने एनालिसिस करी, एनालिसिस करने के बाद जो फैक्ट सामने आए हैं वो अभी आपके सामने है। 2022 में, 2023 में, राइट, और 2024 में नंबर ऑफ कॉलेजेस राउंड वन की काउंसलिंग में कितने थे वो यहाँ पर मेंशन है, राइट। इसके अलावा नंबर ऑफ सीट्स कितने थे वो यहाँ पर मेंशन है, राइट, और इस बार कितने हुए वो भी सीट मेंशन है। एक एक करके हम समझते हैं। 2022 में All India Quota के थ्रू जो एडमिशन होते हैं टोटल 290 कॉलेजेस थे। 2023 में राउंड वन में तीन सौ उनचास कॉलेजेस आए, जबकि 2024 में राउंड वन में इस बार 373 All India Quota में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं 15% के जो कॉलेजेस हैं वो है 373। सीट्स की अगर हम बात करें तो All India Quota में 2022 में जो 15% की काउंसलिंग होती है उसमें 6622 सीट्स थी, 2023 में 7624 सीट हुई, और जबकि 2024 में ये 7918, यानी अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो बहुत ज़्यादा सीट नहीं बढ़ी है All India Quota में। कहा यह जा रहा था कि एक सौ बावन नए कॉलेजेस आएंगे, लेकिन गाइस उतने कॉलेजेस राउंड वन में फिलहाल Seat Matrix के हिसाब से नहीं आए हैं। जाहिर सी बात है कि अप्रूवल बहुत सारे कॉलेजेस को इस बार नहीं मिला है। अब हम बात करते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज और एम्स की। एम्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज का अगर आप फिगर देखेंगे यहाँ पे, राइट, तो यहाँ पर 20 एम्स प्लस सेंट्रल यूनिवर्सिटी दो, एक बीएचयू और दूसरा एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, इन दोनों को इंक्लूड करके टोटल इंस्टीट्यूशंस हो गए 22। 2022 में 22 इंस्टीट्यूशन थे एम्स को मिला के, राइट, और यहाँ पर सीट थी 2334, राइट। 2023 में इन 22 इंस्टीट्यूट्स में एम्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को मिला के सीट उतनी ही थी 2334, कोई सीट नहीं बढ़ी थी। लेकिन इस बार 2024 में ये सीट हो गई है 2372, यानी सीट जो बढ़ी है वो 38 सीट्स बढ़ी है, और ये 38 सीट्स बढ़ी है एम्स जम्मू में, जहां पर कि 68 सीट थी, अब वो 100 हो गई है। अगर हम टोटल डिफरेंस की बात करें कि टोटल जो Seat Matrix है उसमें कितना डिफरेंस आया है All India Quota प्लस जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी और एम्स की सीट्स हैं। 2022 में सीट थी 8956 All India Quota में प्लस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एम्स को मिला के। 2023 में ये सीट हो गई 9958, जबकि इस बार 2024 में ये सीट है 10,290। डिफरेंस अगर देखेंगे तो 300 के आसपास सीट जो है वो इंक्रीज हुई है 2024 में। अब हम बात करें cut off की, इसका cut off पर क्या असर पड़ेगा। गाइस, जब NEET का रिजल्ट आया था उसी दिन Medica Wing की टीम ने एनालिसिस करके ये बताया था कि cut off इस बार 654 के आसपास रहेगा। जब नया रिजल्ट पब्लिश हो उसके बाद रैंक थोड़ा सा और डाउन हो तो उस समय Medica Wing की टीम ने यह बोला कि एक दो नंबर का डिफरेंस आ सकता है, तो छह सौ बावन, छह सौ इक्यावन तक जनरल कैटेगरी ओबीसी का cut off जा सकता है। अब जब नई Seat Matrix आई है तो उसके बाद भी Medica Wing की यही एनालिसिस एज आ, हमेशा की तरह हर साल जो कट ऑफ हम लोग रिलीज करते हैं और एनालिसिस के बाद, इस बार भी वही रहने वाला है। कट ऑफ आपका छह सौ बावन, छह सौ तिरपन और छह सौ इक्यावन, इसी जो तीन मार्क्स है इसी के आसपास रेंज करेगा ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स का। बाकी बहुत अगर इससे नीचे मार्क्स कैंडिडेट्स के हैं तो फिर उनको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिलना मुश्किल हो जाएगा इस बार ऑल इंडिया की काउंसलिंग में। स्टेट की जो कट ऑफ होती है वो डिफरेंट स्टेट्स की अलग-अलग होती है, नंबर ऑफ फैक्टर्स डिपेंड करते हैं, रिजर्वेशन कितना है, वहाँ पर सीट कितनी है, आप एलिजिबल हैं या फिर नहीं है। तो स्टेट की कट ऑफ नो डाउट की अलग-अलग होगी, लेकिन ऑल इंडिया कोटा की अगर हम बात करें तो 651 टू के आसपास जनरल ओबीसी या और ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ है वो रह सकता है। एससी एसटी एन सभी का और प्लस स्टेट वाइज जो कट ऑफ है उसकी वीडियोस Medica Wing ऑलरेडी जारी कर चुका है। आने वाले दिनों में हम जैसे जैसे काउंसलिंग के अपडेट्स आते जाएंगे हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे कि क्या मेजर चेंजेस आ रहे हैं। फिलहाल जो सीट मैट्रिक्स की एनालिसिस है वो आपके सामने है। आपका कोई क्वेश्चन होता है, कुछ पूछना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। स्क्रीन पर जो नंबर शो रहा है इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। Stay tuned with us. Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.